बहती नीली रातें जज्बाती है ना सारी तेरी यादें क्यों लगाए पैरा कब से सोना ये जहां कोई तो इस हाल की दे दे मुझको कोई दवा मेरे हाथ से मैं बह चला।
Welcome to another exciting episode of farmingengineer. और आप लोग के कमेंट्स इतने ज़्यादा आए हैं, कोई कह रहा था कॉटन बनाओ, कोई कह रहा था नील के ऊपर बनाओ। नील के कमेंट्स कुछ ज़्यादा आए थे, इस वजह से आज नील से स्टार्ट करते हैं। कॉटन का वीडियो भी आएगा, उसके अंदर कॉटन से धागा और फिर उसका पूरा कपड़ा जो इतना लंबा प्रोसेस है वो सारा प्रोसेस उसके अंदर दिखाएंगे। तो आज नील के ऊपर बात करते हैं। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन दबा देना। एक और वीडियो के ऊपर मैं काम कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल, वो है राइस कल्टीवेशन का। तो चावल सभी लोग खाते हैं, मगर बहुत से ऐसे लोग होते हैं कि जिन्हें नहीं पता ये पूरा प्रोसेस जो चावल उगाने से लेके फिर उसके बाद उसकी प्रोसेसिंग होती है, उसे पॉलिशिंग किया जाता है, कौन-कौन से टाइप के चावल होते हैं, उसे लगाते कैसे हैं। तो इसके ऊपर एक डिटेल में वीडियो बनाएंगे, तो आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको राइस चाहिए और आपके एरिया में कौन सा राइस कल्टीवेट किया जाता है या कौन सा राइस फेमस है, वो भी मुझे ज़रूर नीचे कमेंट में बताना। और फिर हम कंटिन्यू करते हैं नील के ऊपर। तो नील के ऊपर, नील को समझने के लिए उसकी थोड़ी हिस्ट्री बायोग्राफी जानने के लिए मैंने छोटी सी एक डॉक्यूमेंट्री टाइप बनाई है, तो पहले वो देखते हैं और फिर आपको नील के प्लांट्स के बारे में बताता हूँ।
तो नील की कहानी कुछ यूँ स्टार्ट होती है कि जैसे जैसे कॉटन और उससे बनने वाला कपड़ा उद्योग मार्केट में आने लगा, उस तरह से उस कपड़े को रंगने की जद्दोजहद लगी हुई थी। अ, यूरोपियों का सबसे फेवरेट जो कलर था वो ज़्यादातर नील माना जाता था, मगर वो नील जो है वो आता था इंडिया से और उसे मेडिटेरियन के जो व्यापारी हैं पर्शिया और इसके, तो वो व्यापारी अ, यूरोप में पहुंचाते थे, बट वो बहुत ही हाई प्राइस में होता था और बहुत ही कम क्वांटिटी में आता था। तो इस वजह से यूरोपियों को वोट्स नाम के एक प्लांट के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता था। वोट से ब्लू तो तैयार हो जाता था, बट वो ब्लू बहुत ही फीका था as compare to Indian blue. तो एक टाइम आया जब यूरोप भार-, यूरोपीय लोग भारत में आए। भारत में आने के बाद उन्होंने यहाँ पे नील की Farming के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया और Farming के लिए उनके पास दो ऑप्शन थे, या तो वो खुद का लैंड परचेज करके वहाँ पे Farming करते थे या तो फिर कॉन्ट्रैक्ट Farming कराते थे। तो अंग्रेज़ों ने भारत के किसानों के साथ कॉन्ट्रैक्ट किया जिसके अंदर उन्हें नील की खेती करनी होती थी और उसके लिए उन्हें कुछ कर्जा दिया जाता था, बट वो कर्जा की आपूर्ति नहीं होती थी क्योंकि नील से मिलने वाला जो इनकम था वो बहुत ही कम था। तो इस चक्कर में वो किसान जो थे वो कर्जे के एक विशेष साइकिल में फंस गए। अगली, अगले क्रॉप के लिए उन्हें वापस से कर्जा लेना पड़ता था और ये था कुछ कॉन्ट्रैक्ट Farming का चक्कर। और आज के दिन में भी जो हमारे गवर्नमेंट है वो बोल रही है कि आप कॉन्ट्रैक्ट Farming कीजिए और ये सब कीजिए, बट कॉन्ट्रैक्ट Farming में क्या नुकसान है क्या फ़ायदा है ये किसान ही जानता है। इस तरह से कॉन्ट्रैक्ट Farming स्टार्ट तो हो गई, बट कुछ समय बाद किसानों को समझ आया कि ये उनके खिलाफ हो रहा है सब कुछ, तो वहाँ पे उसका उस चीज़ का विद्रोह स्टार्ट हुआ। और ऐसा माना जाता है कि जो भारत का हमारा revolution है, स्वतंत्रता जो आज़ादी है, उसका जो एक स्पार्क है वो वहाँ से स्टार्ट हुआ, नील के या Indigo revolution से स्टार्ट हुआ।
तो ये है कुछ, ये है नील का प्लांट, आप मेरे यहाँ पे देख सकते हैं। तो इस तरह के कुछ प्लांट्स रहते हैं, उसके अंदर उसकी जो लीव्स रहती है, उसके जो फ्लावर्स रहते हैं, जो स्टार्टिंग में पिंक होता है बट बाद में उसका कलर चेंज होके वो ब्लू इस कलर में हो जाता है, यानी हार्वेस्टिंग का टाइम ब्लू आ जाता है उसका कलर।
तो इसके Farming के लिए बड़े-बड़े फील्ड में इस तरह के उसके प्लांट्स लगाए जाते थे Indigo, और फिर उसके बाद उसकी हार्वेस्टिंग होती थी। ब्लू कलर जैसी टर्न होना चालू हो जाता था उसकी हार्वेस्टिंग की जाती थी। ये मैं आपको फुटेज दिखा रहा हूँ, बहुत ही पुराने, बहुत ही सालों पुरानी फुटेज है कि वहाँ पे वो किस तरह किया जाता था। तो सबसे पहले तो इसे फर्मेंट करना बहुत ज़रूरी है। अब ये फर्मेंटेशन क्या प्रोसेस होती है, तो जिस तरह हम दही बनाते हैं, दही दूध में थोड़ा सा खट्टा डाल देते हैं ताकि वो पूरा जो दही है वो खट्टा हो जाए या फर्मेंट हो जाए, उस तरह से इन पत्तों को सड़ाना, फर्मेंटेशन करना बहुत ज़रूरी है। फर्मेंटेशन के बाद जो वाटर है वो वाटर इसको बाजू में निकाल दिया जाता था। अभी तक ये ग्रीन कलर में ही आपको दिखेगा। इसके बाद इसके अंदर डाला जाता है लाइम, यानी अल्कलाइन जो मटेरियल है वो उसके अंदर डाला जाता है। वो रिएक्ट करके फिर अपना कलर जो है वो जनरेट करता है। तो ये बहुत ही लेबरस प्रोसेस थी। अंग्रेज़ों के टाइम पे ज़्यादातर वो लोग यूज़ करते थे, इतने लेबर की ज़रूरत पड़ती थी। फाइनली जो इसके अंदर जो ब्लू टर्न होने के बाद जो है वाटर को अलग कर दिया जाता था और जो गाढ़ा लिक्विड है जो नीचे सेटल हुआ हुआ है उस लिक्विड को उसे पकाया जाता था ताकि उसके अंदर का जितना भी वाटर है वो इवेपोरेट हो जाए। तो ये सिंपल प्रोसेस है। इवेपोरेट होने के बाद उसे फिर अच्छे जो केक्स है उस फॉर्मेट में छान के केक्स के फॉर्मेट में कट किया जाता था ताकि उसे सुखा के आगे फिर उसका व्यापार किया जाए। और इन केक्स को आप डायरेक्टली अगर आपको कोटिंग करना है तो आप इसे पानी में घोल के या उसका जो प्रोसेस है उस तरह से करके आप कपड़े पे उसको कलर दे सकते हैं।
तो ये था पूरा वीडियो नील के ऊपर आपको, और ट्रेडिशनली वे था जो नील का, सिंथेटिक वे आजकल बहुत प्रेफर करते हैं। चाइना से एसिड ब्लू नाम का मैंने आपको बताया था कंपाउंड मिल जाता है, आप सीधा यूज़ कर सकते हैं। होप इसके लिए भी बहुत सी डिमांड अभी जनरेट हो रही है, बहुत जगह पे इसका कल्टीवेशन स्टार्ट हो रहा है। बहुत डिफिकल्ट है प्रोसेस बट हो जाएगा तो आ जाएगा। तो होप आपको पसंद आया ये वीडियो, हमें बताना नीचे कमेंट में ज़रूर, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ में आपको एक और चीज़ करनी है कि हम राइस के ऊपर एक सीरीज़ बना रहे हैं, तो राइस के ऊपर आप मेरे को ज़रूर नीचे कमेंट में बताना, तो वो भी हम वीडियो जल्दी से जल्दी डालेंगे।